वेलकम टू मैं चैनल मेरा नाव विक्रम है और जैसे कि आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं रेट्बू नोट 7 प्रो में जो है रूट एनेबल करके आप यहां पर देख सकते हो जैसे कि करने के बाद ही आप अपने डिवाइस को रूट कर सकते हो तो यहां पर डिवाइस को बूट लोडर अनलॉक कर लेना है उसके बाद आपको यहां पर टीडबल और इंस्टॉल कर लेना है तो दोने के उपर यहां पर मैं वीडियो अलरी बना चुका हूँ वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से जाके देख के जो है आप अपने डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक कर सकते हो तो डिवाइस का बूट लोडर फस्ट आपको अनलॉक करना है उसके बाद TWRP इंस्टॉल करना है उसके बाद आपको यहां पर यह step follow कर लेना है root enable करने के लिए आप यहां पर देख सकते हो और उसके बाद जो है आपको यहां पर फाइल डाउनलोड कर लेना है जैसे कि आपको यहां पर बता देता हूँ तो download में आप यहां पर द उसके लिए जो है आपको यहाँ पर जाना है recovery mode में उसके लिए आपको power button और volume up button दोनों को press and hold करना है यहाँ पर redmi logo दिखते ही आपको यहाँ पर power button को release कर देना है तो redmi logo को देख चुके उसके बाद आपको यहाँ पर power button को release कर देना है आपको सिर्फ hold करके रखना है volume up बटन को तो यहाँ पर देख सकते हो recovery mode में यहाँ पर मैं boot हो चुका हूँ यहाँ पर brightness तोड़ा ज़्यादा नहीं हो रहा है इसके कारण जो है आपको यहाँ पर dim light देखने को मिल रहा है तो adjust कर लिजे फ्लीज़ यहाँ पर आपको क्या करना है जिसकि install में जाना है आपने जहाँ पर file को यहाँ पर copy के आता हूँ जिसकि Magist Manager Zip आपको यहाँ पर जिफ को पहले आपको यहाँ पर flash कर लेना है आप यहाँ पर देख सकते हो जैसी कि flash हो रहा है तो यहाँ पर इसको flash करने दीजिए उसके बाद आपको यहाँ पर flash करना है जैसे कि आपने जो copy कहा था dm verify उसको आपको यहाँ पर flash करना है तो यह flash होने तक आपको यहाँ पर wait कर लेना है जिसके आप यहाँ पर देख सकते हो तो मैं flash होने तक wait करता हूँ यहाँ पर देख स जैसे कि system reboot कर लेना है तो यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि आपका फोन यहाँ पर बूट होगा उसके बाद आपको यहाँ पर चेक करोगे तो रूट अन्यावल आपके device में हो जाएगा आप उसको अन्रूट भी कर सकते हो अन्रूट का मेदड भी आपको नेक्स टूडियो मे वेट कर लेता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो device बूट हो चुका है उसके बाद आपको यहाँ पर चेक करके बता देता हूँ जैसे कि root access को यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे कि root access अभी भी नहीं मिला है ओके यहाँ पर आप देख सकते हो तो magis manager आपको यहाँ पर open कर ल आप यहां पर देख सकते हो तो उसके बाद फिर से आपको यहां पर ओपर कर लेना है रूट चेकर को उसके बाद आपको यहां पर इसको जो है क्लीन कर लेना एक बार तो यहां पर चेकर कर देता हो जैसे कि रूट अक्सस को यहां पर देख सकते हो ग्रांड कर लेना है यहां पर आपको root enable करने के लिए आपकी device का जो bootloader है वो unlock रहना बहुत सी ज्यादा जरूरी है और इसके बाद आपको यहां पर TWRP भी इंस्टॉल करने ना होगा अपने device में तो उसके बाद आप यहां पर root भी कर सकते हो यहां पर देख सकते हो तो root करने के बाद इसको आप unroot भी क को like कर लिजे अगर आपको कुछ भी पूछना है redmi note 7 pro के related तो आप निचे मुझे कामेंट करके पूछ सकते हो अगर आप मेरे चनल में नए हो तो प्लीज आप मेरे चनल को subscribe कर लिजे जैसी कि एक आपका subscribe जो है बहुत ही जादा मुझे help कर सकता है तो please मेरे चनल को subscribe कर कर लिजे और बैल अगरन को भी दबा लिजे जैसे कि आपको यहां पर लेटेस्ट वीडियो का update मिलते रहेंगे तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद